सो हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को पता है कि कल से ही क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिया गया है, जिसमें सेट वन कल था, आज आया है आपका सेट टू। और फ्रेंड्स ये सेट दो आया है, अगर आपने अभी तक सेट वन नहीं देखा है जाकर देखें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था वो भी। और फ्रेंड्स ये भी बहुत ज़्यादा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इसमें से क्वेश्चन एकदम लड़ेगा फ्रेंड्स, नहीं लड़ेगा तो फ्रेंड्स आप जो चाहें कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको पूरा विश्वास के साथ कर सकता हूँ कि इसमें से आपके बोर्ड एग्जाम में फ्रेंड्स लड़ेगा, क्योंकि मैंने भी पिछले साल दिया था बोर्ड एग्जाम, तो फ्रेंड्स मुझे पता है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और फ्रेंड्स ध्यान से पूरा क्वेश्चन को देखिएगा और आपका पूरा याद भी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए पहला क्वेश्चन कर रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग कहलाता है। ऑप्शन ए अपचयन, ऑप्शन बी उपचयन, सी संक्षारण, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी। आपको सिंपली ऑप्शन बी पर टिक लगा देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कहता है कि कौन सा परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? ए जैव मात्रा यानी बायोगैस, बी नाभिकीय ऊर्जा स्रोत, सी भूतापीय ऊर्जा स्रोत, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी। आपको सिंपली ऑप्शन डी पर टिक लगा देना है। फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन कर रहा है तीसरा, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? यानी संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ऑप्शन ए में दिया हुआ है सी ए ओ, ऑप्शन बी में दिया हुआ है C A O H two, friends option C में दिया हुआ है C A C O three, option D में दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी। आपको सिंपली ऑप्शन सी पे टिक लगा देना है। फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला जो क्वेश्चन कर रहा है चौथा, अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है, यानी ऑप्शन ए बहुत कम हो जाता है, बी परिवर्तित नहीं होता है, सी बहुत अधिक बढ़ जाता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी। आपको सिंपली ऑप्शन सी पे टिक लगा देना है। फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है पांचवा, जैव विविधता का विशिष्ट स्थल है, यानी जैव विविधता का स्थान कहाँ है, कहाँ पे जैव विविधता ज़्यादा हो सकता है। फ्रेंड्स इसका देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन ए फसल क्षेत्र, बी नदी तट, सी समुद्र तट, डी वन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी वन। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है कि वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग वर्ण अधिक प्रकीर्णन करता है? ऑप्शन ए लाल, बी नीला, सी पीला, डी नारंगी। जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी, क्योंकि फ्रेंड्स वायुमंडल में नीला रंग का अधिक प्रकीर्णन करता है, यानी नीला रंग जो है अधिक प्रकीर्णन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है सातवां, निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? यानी किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? ऑप्शन ए हवा, बी जल, सी सीसा, डी हीरा। जो इसका सही जवाब होगा वो होगा हवा। फ्रेंड्स ऑप्शन ए यानी आपको सिंपली ऑप्शन ए पर टिक लगा देना है, क्योंकि हवा में प्रकाश का चाल जो होता है अधिकतम होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है, चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, यानी चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए चालक की लंबाई पर, बी चालक के अनु अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, ऑप्शन सी चालक के तापमान पर, डी चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर। जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप Class 10 के हैं तो फ्रेंड्स आपका जो बोर्ड एग्जाम 2021 में होने वाला है बहुत ही बेस्ट जाएगा। फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से जरूर लड़ेगा, क्योंकि फ्रेंड्स एक बहुत ज़्यादा vvi question का क्रैश कोर्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन नौवां कह रहा है कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है, यानी जो निम्न में लिखा हुआ है यहाँ पे उसमें से किसका दर्पण, किस दर्पण का फोकस दूरी धनात्मक होती है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल दर्पण, डी इनमें से सभी। जो इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन बी यानी उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स आप ध्यान से देखते रहिएगा तो आपको याद भी हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन कर रहा है कि दसवां, पादपों में पाए जाने वाला वृद्धि हार्मोन निम्न में से कौन सा है? Option A gibberellin, B adrenaline, C insulin, D thyroxine. तो इसका जो सही जवाब होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन ए जिब्रेलिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है ग्यारहवां, निम्न में से कौन सा उपधातु है, यानी जो लिखा हुआ है इसमें से कौन सा उपधातु है? ऑप्शन ए जेडेन यानी zinc, B C A, C G E, D C यानी कार्बन। तो फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी यानी जिब्रेलिन। सॉरी ए होता है गैलेनियम, गैलेनियम होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है बारहवां, सामान्य अनुस्थिलन रक्त दाब होता है, यानी सामान्य अनुस्थिलन रक्त दाब कितना होता है? ऑप्शन ए अस्सी एम एम, बी सौ एम एम, सी एक सौ बीस एम एम, डी एक सौ तीस एम एम। तो फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा होगा ऑप्शन ए यानी अस्सी एम एम। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है कि विभक्त वलय का उपयोग किस उपकरण में किया जाता है? ऑप्शन ए विद्युत मोटर, बी विद्युत जनित्र, सी अमीटर, डी गैल्वेनी गैल्वेनोमीटर यानी गैल्वेनोमीटर। तो फिर इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए विद्युत मोटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगला क्वेश्चन कर रहा है चौदहवां, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है, यानी विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? Option A volt, B ohm, C ampere, D coulomb. जो इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन डी यानी कूलोम। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक कूलोम होता है। फ्रेंड्स पंद्रहवां क्वेश्चन कर रहा है, हमारा शरीर किस पीएच परास के बीच कार्य करता है? ऑप्शन ए फोर पॉइंट जीरो से four point eight, B five point eight zero से five point eight, C six point zero से six point eight, D seven point zero से सेवन पॉइंट एट। तो फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, यानी सेवन पॉइंट, इसका जो सही जवाब होगा होगा सेवन पॉइंट जीरो से सात पॉइंट एट। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है सोलहवां, टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? यानी जो टिंडल प्रभाव है प्रकाश की किस परिघटना को प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए प्रकाश का परावर्तन, बी प्रकाश का अपवर्तन, सी प्रकाश का विक्षेपण, डी प्रकाश का प्रकीर्णन। फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी। आपको सिंपली ऑप्शन डी पे टिक लगा देना है, यानी प्रकाश का प्रकीर्णन। टिंडल प्रभाव जो होता है वो प्रकाश के प्रकीर्णन परिघटना को प्रदर्शित करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स देखिए सत्रहवां क्वेश्चन कर रहा है अगला कि निम्न में से कौन सा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? Option A C H four, B C two H six, C C two H four, D इनमें से सभी। फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी आपका हो जाएगा सी टू एच फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स ध्यान से देखते रहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स बहुत सारा लड़ेगा फ्रेंड्स इसमें से। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है अठारहवां कि निम्न में से कौन सा यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है? A ethanol, B propanol, C ethanoic अम्ल, डी इनमें से सभी। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। जो एथेनॉल, प्रोपेनॉल, इथेनॉल अम्ल, इनमें से सभी जो है ये यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स उन्नीसवां क्वेश्चन कर रहा है कि निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? ऑप्शन ए घास, गेहूं तथा आम, बी घास, बकरी तथा मानव, सी बकरी, गाय तथा हाथी, डी घास, मछली तथा बकरी। फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी। फ्रेंड्स क्योंकि घास, बकरी तथा मानव ये आहार श्रृंखला का निर्माण करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है बीसवां कि मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी है? यानी मानव का जो हृदय है उसमें कोष्ठों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। तो इसका जो सही जवाब होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन सी यानी चार। मानव हृदय में कोष्ठकों की संख्या चार होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है इक्कीसवां, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास कहलाता है। यानी रासायनिक अभिक्रिया जब होता है तो उसके दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास क्या कहलाता है? ऑप्शन ए उपचयन, ऑप्शन बी अपचयन, ऑप्शन सी संक्षारण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी यानी उपचयन, उपचयन कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कर रहा है, आधुनिक आवर्त सारणी में समूहों की संख्या है, यानी आधुनिक आवर्त सारणी जो है उसमें समूहों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए सात, बी आठ, सी नौ, डी अठारह। फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा अठारह। जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें समूहों की संख्या अठारह होती है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि, फ्रेंड्स पूछ रहा है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्यों, यानी क्योंकि इसका कारण क्या है? ए टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है, बी टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक होता है, टीन की अपेक्षा जिंक का अधिकतम अभिक्रियाशील होता है, डी टीन की अपेक्षा जिंक का कम अभिक्रियाशील होता है। तो फिर इसका जो सही जवाब होगा होगा यानी आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी होगा, यानी टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील होता है, उसी के कारण लेप होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स चौबीसवां क्वेश्चन अगला आपका कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन पुनरुद्भवन का उदाहरण है? तो A hydra, B amoeba, C spirogyra, D इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए, यही पुनरुद्भवन का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स आपका पच्चीसवां क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि तांबे की तार की एक आयतकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है, इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है? ऑप्शन ए दो, बी एक, सी आधे, डी एक चौथाई। फ्रेंड्स इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी आधा होता है। तो फ्रेंड्स ये सब क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको ध्यान से देखते रहिए। तो हम कल आया था सेट वन, अगर आपने अभी तक सेट वन नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए। ये है आपका सेट टू, और फिर फ्रेंड्स कल आ जाएगा आपका सेट थ्री। फ्रेंड्स आपको सभी सेट देखना बहुत जरूरी है क्योंकि फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है। फ्रेंड्स आपके बोर्ड एग्जाम में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा लड़ेगा क्योंकि फ्रेंड्स एक क्वेश्चनों का निचोड़ होता है क्रैश कोर्स। तो आप लोग देखते रहिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले सेट में। फ्रेंड्स तब तक अपना ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स। जय हिंद, वंदे मातरम।